हेलो दोस्तों, स्वागत है यार एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहा हूं IPL 2024 के 28वें match की Prediction के बारे में, जो भारतीय समय अनुसार दोपहर में साढ़े तीन बजे से स्टार्ट होगा। दोस्तों यह match Kolkata नाइट राइडर्स और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच में 14 अप्रैल 2024 को ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में खेला जाएगा। इस वीडियो में हम stadium, pitch report, weather, head to head और खिलाड़ियों के प्रदर्शन से इन दोनों टीमों का कंपेरिजन करेंगे। साथ ही में दोस्तों मैं मेरी पर्सनल Prediction भी आपको बताऊंगा और फैंटेसी टीम की भी बात हम करेंगे। दोस्तों देखो यार, वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही में दोस्तों ठोस के Prediction जानने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों हमारे कितने match Prediction राइट हो रहे हैं और कितनी match Prediction के साथ में दोस्तों ठोस Prediction राइट हो रहे हैं, इन सब की अपडेट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर ही बताता हूँ। तो लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाकर आप चेकआउट कर सकते हो। और हाँ दोस्तों देखो यार, ज्वाइन भी करो तो ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल को ही ज्वाइन करना, क्योंकि यार हमारे नाम से काफी फेक अकाउंट भी है। तो दोस्तों बात करते हैं यार match के बारे में। यह match Eden Garden stadium Kolkata में खेला जाएगा। यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करेगी, क्योंकि यार यहाँ पर बाद में चेस आसानी से हो जाता है। यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम के चालीस परसेंट जीतने के चांसेज रहते हैं, जबकि यार बाद में बैटिंग करने वाली टीम के यहाँ पर साठ परसेंट जीतने के चांसेज रहते हैं। यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग का एवरेज स्कोर एक सौ चौसठ रन का है, जबकि यार सेकंड बैटिंग का एवरेज स्कोर एक सौ पचास रन का है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर हाईएस्ट चेस दो सौ चार रन का हुआ है, जबकि यार लोवेस्ट डिफेंड एक सौ तीन रन का हो चुका है। यहाँ पर फास्ट बॉलरों को तिरपन परसेंट विकेट देखने को मिलते हैं, जबकि यार स्पिनर बॉलरों को यहाँ पर सैंतालीस परसेंट विकेट देखने को मिलते हैं। साथ ही में दोस्तों यहाँ की ग्राउंड साइज थोड़ी बड़ी है, यानी कि मीडियम से आप बड़ी कह सकते हो। और यहाँ पर देखो यार पिच की आउटफील्ड भी स्लो है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर ज्यादातर लो स्कोरिंग ही गेम बनते हैं। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर फास्ट बॉलर को बहुत अच्छी मदद देखने को मिलते हैं। और दोस्तों देखो यार इन दोनों टीमों के बीच में इस स्टेडियम में पहले एक match हो चुका है, जिसको लखनऊ सुपर जायंट्स ने जीता था, जबकि यार लखनऊ सुपर जायंट्स ने इस स्टेडियम में दो match खेले, जिनमें से एक match में इनको जीत मिली है, जबकि यार एक match में इनको हार झेलनी पड़ी है। और कोलकाता नाइट राइडर्स ने अभी तक इस स्टेडियम में अस्सी match खेले, जिनमें से दोस्तों इनको पैंतालीस मैचों में जीत मिली है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर अभी तक टोटल ओवरऑल टोटल सत्तासी match खेले गए, जिनमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने सैंतीस match जीते हैं, जबकि यार बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने यहाँ पर पचास match जीते हैं। यहाँ पर एक भी match टाई नहीं हुआ, जबकि यार यहाँ का एवरेज स्कोर एक सौ चौसठ रन का और दोस्तों यहाँ का हाईएस्ट स्कोर दो सौ पैंतीस रन पर चार विकेट का है और दोस्तों यहाँ का लोएस्ट स्कोर उनचास रन पर दस विकेट का है। दोस्तों यहाँ का स्कोर पैटर्न एक सौ पचास के नीचे सत्ताईस बार, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में यहाँ पर अट्ठारह बार स्कोर बना है, जबकि यार एक सौ सत्तर से एक सौ उन्यासी के बीच में भी यहाँ पर सत्ताईस बार स्कोर जा चुका है। और यार देखो एक सौ नब्बे प्लस भी यहाँ पर पंद्रह बार स्कोर जा चुका है। साथ ही में दोस्तों यहाँ के ऊपर बरसात की संभावना बिल्कुल भी नहीं है, वेदर बिल्कुल क्लियर रहेगा, थोड़ी गर्मी रह सकती है। अब बात करते हैं दोस्तों देखो यार हम इन दोनों टीमों के बारे में, तो पहले बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स के बारे में। तो दोस्तों ये अपना लास्ट match जीत कर आ रहे हैं सात विकेट से और इनकी possible playing eleven team Sunil Narine, Philip Salt, Shreyas Iyer, Venkatesh Iyer, Angkrish Raghuvanshi, Rinku Singh इनके बैट्समैन है, आंद्रे रसेल, रमनदीप सिंह इनके ऑलराउंडर प्लेयर्स है, मिशेल स्टार्क, वैभव अरोड़ा, वरुण चक्रवर्ती इनके बॉलर है, जो दोस्तों काफी मजबूत स्थिति में है। दोस्तों अगर बात करें इनके opponent team Lucknow super giants के बारे में, तो अपना लास्ट match हार करा रहे हैं छह विकेट से और इनकी possible playing eleven team कप्तान KL Rahul, Quinton de Kock, Nicholas Pooran, Devdutt Padikkal, Ayush Badoni इनके बैट्समैन है, मार्कस स्टोइनिस, कृणाल पांड्या इनके ऑलराउंडर प्लेयर्स है, अरशद खान, रवि बिश्नोई, नवीन उल हक, यश ठाकुर इनके बॉलर है, जो दोस्तों काफी मजबूत स्थिति में है। दोस्तों अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में टोटल ओवरऑल तीन match खेले गए, जिनमें से तीन के तीन match लखनऊ सुपर जायंट्स ने जीते हैं। कोलकाता नाइट राइडर्स ने लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ अभी तक एक भी match में जीत दर्ज नहीं की है और दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स ने भी तीनों के तीनों match पहले बैटिंग करते हुए जीते हैं। जबकि यार देखो कोलकाता नाइट राइडर्स का 208 रन का हाईएस्ट स्कोर है लखनऊ के खिलाफ, जबकि यार लखनऊ का 210 रन का हाईएस्ट स्कोर है केकेआर के खिलाफ। और दोस्तों केकेआर का 101 रन का लोएस्ट स्कोर है लखनऊ के खिलाफ, जबकि यार लखनऊ का एक रन का लोएस्ट स्कोर है केकेआर के खिलाफ। साथ ही में दोस्तों अगर बात करें हम इन दोनों टीमों के लास्ट पांच मैचों के बारे में, तो केकेआर अपने खेले गए लास्ट पांच मैचों में से दो मैचों में ये हार करा रहे हैं, जबकि यार तीन मैचों में जीत करा रहे हैं। और लखनऊ सुपर जायंट्स भी अपने खेले गए लास्ट पांच मैचों में से दो मैचों में हार करा रहे हैं, जबकि यार तीन मैचों में जीत करा रहे हैं। इन दोनों टीमों के बीच में लास्ट ईयर एक match खेला गया था जिसको लखनऊ सुपर जायंट्स ने जीता था। साथ ही में दोस्तों देखो यार बात करें इन दोनों टीमों के कंपैरिजन के बारे में, तो दोस्तों इन दोनों टीमों की अगर हम कंपैरिजन की बात करें तो पहले ओपनिंग को देखते हैं। केकेआर की तरफ से सुनील नारायण आएंगे, जबकि यार लखनऊ की तरफ से केएल राहुल आएंगे। लेकिन हाँ दोस्तों देखो यार इन दोनों टीमों का हम परफॉर्मेंस देखें तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो यार सुनील नारायण का स्ट्राइक रेट काफी अच्छा। और हाँ दोस्तों देखो यार दोनों ने रन तो सेम ही बना रखे हैं। बात करें अगर दोस्तों दूसरे नंबर की तो फिलिप सोल्ट और हाँ क्विंटन डिकॉक की, तो इनका भी आप परफॉर्मेंस देख सकते हो, दोनों के प्लेयर मतलब काफी अच्छे हैं, ओपनिंग तो दोनों की बहुत अच्छी है। लेकिन दोस्तों अगर बात करें थर्ड नंबर की, तो थर्ड नंबर पर आपको देखो यार देवदत्त पादिकल और वेंकटेश अय्यर देखने को मिलते हैं, तो दोनों का परफॉर्मेंस देख सकते हो। देवदत्त पादिकल का परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा खराब देखने को मिला है, जबकि यार सेम परफॉर्मेंस वेंकटेश अय्यर का, मतलब दोनों का जो मिडल ऑर्डर में थर्ड नंबर पर आते हैं दोनों का परफॉर्मेंस कुछ मतलब बहुत ही ज्यादा लो देखने को मिला और दोस्तों इनका एवरेज बहुत ज्यादा कम है। बात करें अगर फोर्थ नंबर की, तो आप देख सकते हो यार श्रेयस अय्यर और निकोलस पूरन, इनका परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा है, लेकिन दोस्तों कंपेयर टू श्रेयस अय्यर और निकोलस पूरन, निकोलस पूरन बहुत आगे निकल जाते हैं और दोस्तों इनका परफॉर्मेंस काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। बात करें अगर दोस्तों देखो यार फाइव नंबर की, तो रिंकू सिंह और आयुष बदोनी, इनमें दोस्तों दोनों का परफॉर्मेंस यार इस सीजन में बहुत ही ज्यादा लो देखने को मिला है। लेकिन दोस्तों अगर बात करें सिक्स नंबर की, तो मार्कस स्टोइनिस का परफॉर्मेंस मतलब अच्छा देखने को मिलता है, क्योंकि ये बॉलिंग भी करते हैं और बॉलिंग में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इनका। इनके कंपेयर में रघुवंशी का परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा है, क्योंकि दोस्तों अभी तक इन्होंने ओनली दो ही match खेले हैं। बात करें दोस्तों अगर सिक्स्थ नंबर की, तो देखो यार आंद्रे रसेल और कृणाल पांड्या, तो दोस्तों आपको आपको पता है यार आंद्रे रसेल का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा होता है और बहुत अच्छी बॉलिंग भी करते हैं। हालांकि दोस्तों कृणाल पांड्या भी बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं, लेकिन दोस्तों कंपेयर टू आंद्रे रसेल बहुत आगे निकल जाते हैं आंद्रे रसेल। अब बात कर लेते हैं दोस्तों देखो फैंटेसी टीम के बारे में, तो फैंटेसी टीम में जो मैं आपको बताया हूं ये प्लेयर तो होंगे होंगे हमारी टीम में जो मतलब जिनका परफॉर्मेंस मैंने हाई बताया है। लेकिन दोस्तों फाइनल फैंटेसी टीम मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दूंगा। आज की हमारी फैंटेसी टीम कुछ इस प्रकार से रहेगी, लेकिन हाँ इसमें कुछ चेंज करना पड़ेगा तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर ही बताऊंगा। तो लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाकर आप चेक कर सकते हो। और देखो यार ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल को चेक करना, क्योंकि यार हमारे नाम से काफी फेक अकाउंट भी है। अब बात करते हैं यार match Prediction के बारे में। दोस्तों आपको पता है यार दोनों ही टीमों का परफॉर्मेंस काफी अच्छा और दोनों ही टीमें काफी स्ट्रॉन्ग भी है। दोनों का परफॉर्मेंस इस सीजन भी बहुत अच्छा देखने को मिला है। लेकिन दोस्तों बात की जाए गूगल की Prediction के बारे में, तो देखो यार गूगल की Prediction के अनुसार कोलकाता नाइट राइडर्स इस match को 50% जीत सकते हैं, जबकि यार लखनऊ सुपर जायंट्स भी इस match को 50% जीत सकते हैं। लेकिन यार अगर बात की जाए मेरी पर्सनल Prediction के बारे में, उससे पहले दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं। देखो यार कोलकाता नाइट राइडर्स का होम ग्राउंड है और इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा देखने को मिला है इस सीजन में। इस होम ग्राउंड पर ये अपने लास्ट match बहुत अच्छी तरीके से जीत कर आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों मेरी पर्सनल Prediction के अनुसार इस match को कोलकाता नाइट राइडर्स ही जीत सकते हैं। आप आपकी पर्सनल Prediction मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। और दोस्तों आपको पता ही यार क्रिकेट एक अनिश्चितता का खेल है, यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो किसी चीज़ की कोई गारंटी नहीं है। साथ में यार अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों देखो यार वीडियो अच्छी लगी ना तो यार वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपसे मिलेंगे टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।